हलो फ्रेंस आज हम बात करेंगे जिरोधा काइट के विबब पोर्टल के बारे में कैसे हम उसमें लौग इन करते हैं, कैसे हम वाच लिस्ट बनाते हैं, कैसे किसी शेयर को बाई करते हैं, तो सबसे पहले आप एक अपना विब ब्राउजर ओपन करेंगे और Google में टाइब करेंगे काइट जिरो दा लॉगिन तो इसमें जो पहला लिंक open होगा जिरो दा काइट आप इसपर क्लिक करेंगे ID और password डालने के बाद आप External TOTP यानि यह आपका एक Authenticator App होता है और जो हम अपने account setup के दोरान ही use करते हैं इससे safety बनी रहती है तो इस External TOTP को आप अपने Authenticator App जो Microsoft या Google Authenticator हो सकता है उसको यूज करके यहाँ पे इंटर करेंगे तो login और password के बाद सबसे पहले आपका homepage ऐसे दिखेगा जहाँ पे कुछ basic information होती है basic information आप इस side में देखेंगे तो यहाँ पे आपके सारे watch list के जितने भी share होते हैं यह आपके ऐसे present होंगे जैसे Asian Paint है, Astral by Bajaj Finance यहाँ पे equity margin available है, मैंने कोई margin use नहीं किया है, यहाँ पे commodity से related information है, यहाँ पे मैंने dashboard select किया है, तो आप यह देख सकते हैं, यह dashboard है आपका basic और यहाँ पे जो है मेरी सारी holdings दिखा रहे हैं कि मेरे पास कितने number of shares हैं जो कि यहाँ पे आप देखेंगे यह 26 है और यह profit है 9.45 lakhs का plus 31%, 31.81% है यहाँ पे फिर आपको एक current value दिखेगी current value जो कि आपके investment plus profit का sum होता है, यहाँ पे total investment दिखेगा और यह graphical representation है सारी चीजों का यह और इसके बाद यहाँ पे आप देखोगे कि यह भी एक graph nifty 50 का है जो current value दिखा रहा है जो कि uptrend में है यहाँ पे dashboard हमने explain किया आप दूसरा option देखेंगे orders का है इस पे मैं click करूंगा यहाँ पे जो top menu है इसको हम एक एक करके explore करेंगे कि इनका क्या meaning होता है तो सबसे पहले हम देखेंगे orders पे तो orders पे आप देखेंगे इस समय मेरे पास कोई order नहीं है यहाँ पे आप history देख सकते हैं उसके बाद जो next है आप GTT, GTT अगर आपने कोई order लगा रखा है यहाँ पे देखेंगे कि मेरे पास एक GTT order यहाँ पे active है जिसमें मैंने ICICI bank का GTT लगा रखा है और यह 3 March का created है नॉर्मली आपको पता होगा कि GTT orders जो है एक साल के लिए valid होते हैं तो यह single buy type का है trigger price 1000 है और last traded price है 1233 जिसमें 10 quantity और active है इसका मतलब यह है कि अगर जो अभी stock का price है 1233 यह किसी भी दिन अगर किसी वजह से down होके 1000 तक आता है तो automatically मेरे account में अगर पैसे हैं तो आप देखोगे कि यह 1000 के price पे 10 जो है number of ICICI bank के stocks अपने आप purchase होकर के मेरे accounts में आ जाएंगे next अब आप चेक करेंगे कि holdings holdings का आप देखेंगे यह है holdings top पे अब holdings में क्या होता है let's see मैं click करके आपको अपने holdings दिखाता हूं उसका क्या status है अब अगर आप यहां पे देखेंगे तो top left पे देखेंगे कि मेरे पास 26 stocks की total holding है और यहां पे आप देखेंगे total investment price है और यहां पे आपको current value दिखा रहा है यहां per day का profit and loss है तो आज की date में मेरे पास 5760 रुपीज का profit है total profit and loss है 9,45,428 और यह करीब-करीब 31.82 यानि 32% का profit है आप stocks ऐसे analysis कर सकते हैं यहां पे एक-एक करके यह देख सकते हैं कि यह पूरे stock के list है FL से start हो करके यह alphabetical order में होती है और यहां पे अगर आप देखेंगे यह quantity है हर एक stock की तो FL के against अगर हमें देखना चाहूं तो यह total आप देखोगे एक example के तोर पे अगर हम बात करें तो FL stock के 120 stocks मेरे account में है average cost है 1023 last traded price है 1339 current value है 1,60,728 total profit and loss जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं यह है मेरा 37,000 और जो profit percentage की बात करेंगे यह है 30% तो ऐसे ही करके alkylamine जो कि अभी आप देखेंगे कि यहां पे red में है यह loss में चल रहा है similarly Asian paint mostly मेरे green में है कुछ एक chemical sector के stocks है जो negative में है जो क्योंकि पूरा sector ही चल रहा है Bajaj Finance one of the most popular stocks आप देख सकते है 14% के profit पे है Dixon जो profit पे है मैं अपना profit नहीं show करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं यह यह बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे आप इस chart को इस holdings को read करते हैं यह basic understanding है आप भी अगर नए है beginner है stock market में तो यह सारी चीजें आपके लिए useful हैं Holdings के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे position है, bits हैं और funds हैं तो कितना funds का मतलब आपके account में कितना funds अभी available हैं यह सारी चीजें आप देख सकते हैं इसके बाद हम watch list पे बात करते हैं कि कैसे watch list create करते हैं और कैसे आप shares को buy और sell कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे कि मैंने बहुत सारी 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो यह आपके watch list होते हैं और हर watch list के against में हर watch list जैसे यह 2 है, यह 1 है, यह 3 है इसके against आपको यहाँ पे यह सारे stocks के list आती है यह आप खुद से बना सकते हैं suppose आप swing trade करना चाहते हैं, उसकी एक different आप watch list बना सकते हैं, किसी को long term रखना है, किसी को short term रखना है, इस तरह से आप अपना watch list create कर सकते हैं अभी आप देखेंगे, जैसे मेरे पहले playlist में इत्ते सारे stocks हैं, इसी तरह से मैं अपनी second playlist अगर आपको open करके दिखाऊं तो इसमें ये stocks हैं, एफल, अलकाईलमीन इस तरह से, और इस तरह से तीसरे stocks है, तीसरे playlist है, सारी watch list है, चार, पांच, छे, और ऐसे आप बहुत सारी बना सकते हैं तो चलिए इसमें हम एक watch list को select करते हैं, और एक stock के बारे में बात करते हैं For example, ये एक must-dock का stock है, और ये एक must-dock का stock है, और जिसकी ये सारी details यहाँ पे है, price है, कितना percentage up and down है ठीक है, तो इसको हम अभी open करके, अब अगर आप देखेंगे, यहाँ पे buy का है, sell का है और ये chart open करते हैं, तो यहीं पे आप click करोगे, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे chart का सारा details आपके पास यहाँ पे दिख जाएगा, और जैसे ये मैंने candle bar chart पे set किया हुआ है One day का यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे charts related सारी information होती है, आप देख सकते हैं अगर आपको chart कैसे set करना है, क्या-क्या important parameters होते हैं, इसको आसानी से set कर सकते हैं, इन सारे features का use करके जैसे मैंने यहाँ पे अगर मैं आपको दिखा हूँ, तो यह मैंने candle chart type का set किया है और मैं candle per day के हिसाब से देख रहा हूँ, आप hour और minutes में भी देख सकते हैं, normally hours या minutes ट्रेडिंग के लिए use होता है, per day, per week, per month या आप customize कर सकते हैं, normally investment के लिए होता है, तो start का मतलब क्या हुआ, start का मतलब यह हुआ, कि यहाँ से आप अगर आप देखो, तो आज की date में, यह candle green है, यानि इस stock का price 5000, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, और यहाँ पे भी आप देखें, जो मैंने circle किया है, left side में, 5685 और यही चीज ग्राफ में दिखाएगा यहाँ पे, कि यह current value है, इस stock के, तो अब आप देखोगे, पिछले कई दिनों से, अगर आप 23 अक्टूबर जैसे यहाँ पे मैंने select किया है, आप यहाँ पे bottom पे देख सकते हो, यह इसके साथ dates आती हैं, ठीक है, तो 23 अक्टूबर से ल तो यहाँ 2000 के आसपास से 5000 है, यानि यह दो गुने से भी जादा, दो गुना से जादा हो चुका है, दो गुना, धाई गुना हो गया है, 56, 57 की range में आ गया है, और यह green का मतलब है, कि यह हमेशा अभी आज की date में यह positive, यानि इस stock अपने पिछले दिन से बढ़ करके, उसक अगर आप खरीदना चाहते हैं, तो यहाँ पर आगर आप देख सकते हैं, यह buy का button है, buy के button पर click करते ही, आपको यह box जो है open हो जाएगा, इस box में आप देख सकते हैं, कि सबसे पहले quantity का information है, price है, intradate है, तो अगर आपको समझ लीजिए कि 10 stock चाहिए, तो आप यहाँ पर 10 enter कर दीजिए, price यह जो आपका current price है, 5685 और यहाँ पर आप buy क्लिक करेंगे, तो यह stock आपका buy हो जाएगा, similarly अगर आप already hold करते हैं इस stock को, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यह जो मैंने click किया, यह sell button है, sell button पर click करेंगे, sell button पर click करते ही, आप जो है stock को sell कर पाएंगे, तो यह stock मेरे portfolio में अभी नहीं है, जो stock मेरे portfolio में है, मैं आपको दिखा सकता हूँ, अलागि इस example से भी आप समझ सकते हैं, अगर आपके पास 150 stock हैं, या जितने में हैं, उन में से आप 10-5 sell करतना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपने entry दी, जो भी price है, current market price है, आप ज्यादा पर कर करेंगे, तो यह order execute हो जाएगा, तो यह मैंने example आपको दिया, कि किस तरह से आप सारी watch list यहाँ पर देख सकते हैं, किस तरह से एक एक stocks के बारे में आप जान सकते हैं, उसका buy, sell price, उसके chart को आप यहाँ पर click करके, chart जो है, यहाँ पर open हो जाएगा, chart की analysis कर सकते हैं, और यह नहाँ पर आपको इस chart से बहुत सारी information मिलती है, यह RSI indicator है, यह आप देखोगे, M.A.C.D. है, यह bollinger bands है, इन सब के बारे में भी हम अपने आने वाले videos में बात करेंगे, लेकिन एक basic tutorial था, जिसमें आप watch list और जो basic आपके dashboards हैं, orders हैं, holding हैं, position हैं, funds हैं, उन सारे चीजों क कैसे navigate कर सकते हैं, और कैसे उसका use करके आप shares को buy और sell कर सकते हैं, यह बहुत ही simple और easy process है, अगर आप इसके बारे में आपको कोई confusion है, कोई doubt है, तो आप मेरे में से हमेशा पूस सकते हैं, comment section से, और मैं कोशिश करूँगा कि आपके सारे questions का answer कर पाऊं, इसके बाद आप द funds के बारे में अगर आप बात करना चाहते हैं, तो अभी चुंकि Sunday का दिन है, तो जीरोधा जो है, यह अपना maintenance चलाता है, nightly और weekends पे, तो आपको, आपके जितने भी funds होंगे, वो सारे अभी zero ही दिखाएंगे, इसमें कोई घपराने के बात नहीं है, यह normal days पे भी, nightly cycles की व login करते हैं, और आपके funds zero दिखते हैं, तो इसमें घपराने के बात नहीं है, क्योंकि इसमें message भी आता है, और सुबह आप देख सकते हैं, कि सारी information आपके पास available रहती है, अब यहाँ पे देखेंगे, कि इस funds में दो चीज, दो option बहुत important है, कि funds को कैसे use करते हैं, तो यहाँ add funds कर सकते हैं, और यहाँ funds withdraw भी कर सकते हैं, तो अगर आप add funds पे click करेंगे, तो add funds पे जैसे ही आप click करोगे, तो आपको एक नया pop-up window, जैसा मैंने यहाँ पे show किया है, यह आपको open हो जाएगा, और यहाँ पे आप देखोंगे, कि deposit funds को option है, आप कितना amount डालना चाहते हैं, आप यहाँ पे amount enter कर सकते हैं, subject आपका equity derivative or currency है, बतलब आप इन सारे instruments को buy करना चाहते हैं, आपका account जो भी bank account link होगा, जो भी आपका UPI ID है, यहाँ पे आपको show करेगा, bank ID यहाँ पे show करेगा, अगर आप UPI use करते हैं, तो यह completely free होता है, तो यह देखिए, यह UPI के लिए मेर पास banking app में option आएगा, जहां से अगर मेरे add करते ही, अभी यह आप देख सकते हैं, कि 4 minute का window है, 4 minute के अंदर अंदर मुझे यह add करना है, 5000 जो मैंने यहाँ पे select किया था, और वो मेरे account में funds add हो जाएंगे, जिससे मैं अपने shares को buy कर सकता हूँ, इसके बाद आप यहाँ पे द यह आप अपने profile पे click करेंगे, आपके profile से related सारी information आ जाएगी, जहां पे आप अपना profile related information देख सकते हैं, जैसे my profile, console के portal पे जाना है, तो यहां से देख सकते हैं, जिरोधा coin पे जा सकते हैं, जो आपका mutual fund based, इनकी services हैं, यहां पे support में जा सकते हैं, किसी friends को invite कर सकते हैं, आ काईट का tour कर सकते हैं, उसकी basic information, उसकी user manual के बारे में information, keyboard, shortcut वगरे सारी information आपको यहां पे मिल जाएगी, और यहां से फिर आप finally log out कर सकते हैं, तो यह एक basic और बहुत ही high level जो आप बोल सकते हैं, कि features के बारे में मैंने बताने की कोशिश की है, अगर आपको इस से related कोई question है या query है, तो comment section में mention करिए, और मैं आपकी help करने की पूरी कोशिश करूँगा, तो आज के लिए बस इतना है, मिलते हैं फिर किसी informative video में next time, thank you very much for watching.